सिरोजबाद जिले के शिकोहबाद में पत्नी चपन लेकर पती बचूद पड़ी चपनों से जमकर पिटाई की और जो भी उसे बचाने आया उसको भी पीट दिया पत्नी पती दुआरा दूसरी शादी करने से नाराज थी पुलिस दोनों पक्षों से पूस्ताज कर रही है शिकोहबाद निवासी ब्रज मोहन पुत्र राम प्रमोत की शादी 17 फरवरी 2012 को मखनपुर निवासी युवति के साथ हुई थी पत्नी के मताबिक शादी के बाद से ही पती अतीरिक दहेज की मांग को लेकर उसके साथ मारपीट करता था वर्श 2013 में पती ने मारपीट के बाद पत्नी को घर से बाहर निकाल दिया पतनी ने पती पर दहेच के लिए मारपीट करने का आरोप लगाते हुए नियायाले की शरण ली थी और ये मामला सिविल कोट में अभी भी विचारदीन है गुरुवार की दुपहर में पतनी को जानकारी हुई कि उसके पती ने घिरोर मेंपूरी निवासी किसी युगती से दूसरी शादी कर ली है बस फिर क्या था ये खबर सुनते ही पतनी आग बबूला हो गई और अन्य महिलाओं को साथ लेकर युवक की शिकोहबाद नगरफालिका के सामने कम्पीटर की दुकान पर पहुँच गई जहां उसने चपल उतार कर पती को पीटना शुरू कर दिया युवक को बचाने जब उसका भाई बीच बचाव करने आया तो आरोपी की पतनी ने उसके भाई को भी पीटना शुरू कर दिया महिला दुआरा पिटाई करते हुए लोगों ने वीडियो बना ली जानकारी होने पर पुलिस मौके पर पहुँच गई पुलिस दोनों पक्षो को पकड़ कर थाने ले आई है इस मामले में इंस्पेक्टर प्रमोत कुमार मलिक का कहना है कि दोनों पक्षो को थाने में बिठा कर राजी नामे का प्रियास किया जा रहा है